हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो आज हम साइंस का क्लास सिक्स का NCERT पढ़ेंगे और CHAPTER-9 जिसका नाम है सजीव एवं उनका परिवेश। तो इस चैप्टर का मतलब ये है कि हम उन सजीवों के बारे में पढ़ेंगे जो अलग-अलग परिस्थितियों में भी रह के जीवित रहते हैं। तो उनका अनुकूलन किस प्रकार का होता है, वे सांस कैसे लेते हैं, वे वहाँ रहने के लिए अनुकूलित कैसे होते हैं, तो इन सब चीज़ों के बारे में आज हम स्टडी करेंगे। तो प्लीज़ बने रहिए मेरे साथ और चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहेली और बूझो छुट्टियों में अनेक रोमांचक स्थानों पर सैर पे गए और ऐसी ही एक यात्रा पर वे ऋषिकेश में गंगा नदी देखने गए। उन्होंने हिमालय की आच्छादित पर्वत श्रृंखला के कुछ पर्वतों का पर्वतारोहण किया। वहाँ बहुत ठंड थी। इन पर्वतों पर उन, उन्होंने ओक, चीड़, देवदार जैसे अनेक वृक्ष देखे। तो इससे मतलब ये निकला आपको कि आपको ये पता चल जाएगा कि ऊंची जगहों पर जहाँ पे बहुत ठंड होती है तो वहाँ पे किस किस चीज़ के वृक्ष होते हैं, ओक, चीड़ और देवदार के, जो उनके मैदानी क्षेत्रों के वृक्षों से बहुत अधिक भिन्न थे। एक और अभियान में उन्होंने राजस्थान की यात्रा की एवं ऊंट पर उष्ण मरुस्थल भी घूमे। यहाँ से उन्होंने नागफनी के अनेक प्रकार के पौधे एकत्र किए। तो मैं इसका इस का सार बता देती हूँ आपको कि जब वो हिमालय पे गए, हिमालय पे गए तो वहाँ बहुत ठंड थी, बहुत ठंड थी तो वहाँ पे पौधों की पत्तियाँ कैसी थी, वहाँ पे पौधों की पत्तियाँ ऐसे नोकीली टाइप की थी। क्यों नोकीली टाइप की थी? क्योंकि वहाँ पे जो है बर्फ़ की फॉलिंग होती थी, है ना, तो इस वजह से ताकि पत्तियों में कटाव ना हो इसलिए वहाँ पे उनकी पत्तियाँ ऐसे पाई गई। और अब जब फिर राजस्थान गए, जब वे राजस्थान गए तो वहाँ पे क्या देखा कि वहाँ पे जो पत्तियाँ थी वो कंटीली थी, कंटीली थी और पत्तियों में जो है बहुत अधिक मात्रा में पानी भरा रहता है, वे अपना पानी जो है वो सेव करके रखते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ देखा गया क्योंकि वो जो है रेगिस्तान एरिया है और वहाँ पे जो है ऊँट अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं। ठीक है, अब आइए बढ़ते हैं आगे। तो ये देखिए, सजीव एवं उनका परिवेश। तो पहेली एवं बूझो के मस्तिष्क में एक और विचार आया। जिस स्थान में उन्होंने सैर की थी वहाँ किस प्रकार के जीव पाए गए। मरुस्थल में ऊंट थे, पर्वत पर बकरी और याक थे। देखिए, मरुस्थल पे ऊंट थे और पर्वत पर क्या थे, बकरी याक थे। पुरी के समुद्र तट पर केकड़े व अनेक प्रकार की मछलियां थीं। तो पुरी कहाँ है, उड़ीसा में है। तो वहाँ पे क्या थे, केकड़े और अनेक प्रकार की मछलियाँ, क्योंकि जो है वो वाटरी एरिया है ना, समुद्री इलाका है, इसलिए वहाँ पे जो है केकड़े और मछलियाँ पाई गईं जिन्हें मछुआरे पकड़ रहे थे। और साथ ही चींटियों जैसे अनेक प्रकार के जीव इन सभी स्थानों पर उपस्थित थे। और इन क्षेत्रों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पौधे अन्य क्षेत्रों के पौधों की प्रजातियों से भिन्न थे। अब आइए एक क्रियाकलाप के माध्यम से देखें। तो देखिए, आइए एक वन से प्रारंभ करते हैं। तो यहाँ पाए जाने वाले सभी पौधे, जंतुओं, वस्तुओं के बारे में सोचिए और जो कि एक जंगल में पाए जाने वाले जंतुओं, पौधों और वस्तुओं की सारणी में बनाइए और दूसरे क्षेत्रों में पाए जाने वाले जंतुओं, पौधों की सारणी बनाइए।
तो ये जो है ये बच्चों के लिए सारणी बनाने के लिए दी गई है कि जो मतलब मान लीजिए अगर रेगिस्तानी इलाके में जाते हैं तो वहाँ पे पाए जाने वाले जंतुओं पौधों की सारणी बनाई है। हिमालयी क्षेत्रों में जाएँगे तो वहाँ पे पौधों तो ये देखेंगे कि किस प्रकार उनमें डिफरेंस पाया जा रहा है। तो आइए चलिए देखें आवास एवं अनुकूलन, ठीक है। तो क्रियाकलाप एक में हमने सूचीबद्ध कर दिया तो मतलब हमें जो है अनेक प्रकार के जीव जो है वो मिल गए। जैसे मान लीजिए देखिए तो पर्वतीय क्षेत्र वाले, मरुस्थल में रहने वाले, समुद्र में रहने वाले और अन्य स्थान पे रहने वाले, ठीक है। तो जो है इन then इन सब क्षेत्र में परिवेश जो है किस प्रकार भिन्न है। तो समुद्र में जंतु तथा पौधे क्या करते हैं, लवणीय जल खारे पानी में रहते हैं और श्वसन के लिए जल में विलेय वायु मतलब ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। तो जो जल में रहते हैं वो क्या करते हैं, लवणीय जल में, वो श्वसन के लिए जल में विलेय ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। और मरुस्थल में जल बहुत कम मात्रा में उपलब्ध होता है, ये आप सभी जानते हैं। तो मरुस्थल दिन में बहुत गर्म और रात में बहुत ठंडा होता है। और मरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे तथा जंतु भूमि पर रहते हैं और श्वसन के लिए आसपास की वायु का उपयोग करते हैं। तो ये देखिए, ये मरुस्थलीय इलाका आपको दिख रहा होगा। अब ये बात करते हैं कि देखिए समुद्र तथा मरुस्थल भिन्न प्रकार के परिवेश हैं। तो हम इन दोनों क्षेत्रों में बिल्कुल भिन्न प्रकार से पौधे तथा जंतु देखते हैं। कैसे देखते हैं कि देखिए समुद्र में रहने वाले जीव जो हैं वो क्या करेंगे, वो समुद्री जल से ऑक्सीजन लेंगे और जो मरुस्थ मरुस्थलीय जो जीव होंगे वो क्या करेंगे, वो आसपास की वायु से जो है वो श्वसन करेंगे। इनके इनके जो है ये समुद्र में रहने वाले जीव जो होते हैं उनके तैरने के लिए फिन्स वगैरह होती हैं, लेकिन मरुस्थलीय जो जीव होते हैं तो उनके जो पैर है वे गद्देदार होते हैं ताकि वो जो है बालू में चलने के लिए अनुकूलित हो सके। तो आपने पढ़ा भी होगा छोटी क्लासेस में कि जो ऊँट के पैर होते हैं वे गद्देदार होते हैं और नुकीले होते हैं, जो उन्हें बालू में चलने में सहायता प्रदान करते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं कि ऊँट तथा मछली का परीक्षण करते हैं। तो ऊँट की शारीरिक रचना और उस उसे मरुस्थलीय परिस्थितियों में रहने के योग्य बनाती है। कैसे योग्य बनाती है, आइए हम देखें। तो ये देखिए ऊँट के पैर क्या होते हैं, लंबे होते हैं। आपको ये फिगर आउट हो रहा होगा। ये देखिए ऊँट के पैर जो होते हैं वो लंबे होते हैं, जिससे उनका शरीर रेत की गर्मी से दूर रहता है। तो अब आप ये जान गए कि पैर जो होते हैं लंबे क्यों होते हैं, ताकि उनके शरीर को जो है वो गर्मी से दूर रख सके। और उनमें मूत्रोत्सर्जन की मात्रा बहुत कम होती है तथा मल जो होता है उनका शुष्क होता है। उन्हें पसीना भी बहुत कम आता है, मतलब आता ही नहीं है, क्योंकि शरीर से जल का ह्रास जो है वो बहुत कम होता है, इसलिए जल के बिना भी वे अनेक दिनों तक रह सकते हैं। अब देखते हैं, देखिए मछलियों को देखते हैं। तो मछलियाँ देखिए, है ना, तो क्या होता है इसमें कि जो है ये अधिक किस्म की मछलियाँ, क्या आपको आकृति में कुछ समानताएं दिखती हैं? तो बिल्कुल दिखती है। फिन्स सभी मछलियों में पाए जाते हैं। देखिए सभी का जो शरीर है वो धारा रेखित होता है, धारा रेखित, ठीक है। और जो है इसकी चर्चा हम अध्याय आठ में करेंगे।
और सॉरी कर चुके हैं। तो उनकी यह आकृति जो है उन्हें जल के अंदर विचरण करने में सहायता करती है और मछलियों का शरीर चिकने सल्कों से ढका होता है। तो ये सल्क जो है मछली को क्या प्रदान करते हैं? सुरक्षा प्रदान करते हैं और साथ ही उन्हें जल में सुगम गति करने में भी सहायता देते हैं। तो मछली के पंख और पूंछ चपटी होती है। तो मछली के पंख और पूंछ क्या होती है? चपटी होती है, जो उन्हें जल के अंदर दिशा परिवर्तन और संतुलन बनाए रखने में सहायता प्रदान करती है। और मछली में गिल पाए जाते हैं, क्लोम, जो उन्हें क्या करते हैं? जल में श्वास लेने में सहायता देते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो मछली किसके द्वारा सांस लेती है? तो मछली जो है गिल्स के माध्यम से सांस लेती है। अब हम ये देखते हैं कि मछली की संरचनाएँ उसे जाल में रहने में सहायक होती हैं, जल में, है ना? और ऊँट की संरचनाएँ उसे मरुस्थल में रखने के लिए सहायता करती हैं। तो हमने पृथ्वी पर पाए जाने वाले असंख्य प्रकार के जंतुओं में से केवल दो के उदाहरण लिखे लिए, है ना? और अब हम देखते हैं कि सजीव की इन सभी किस्मों में ऐसी कुछ विशिष्ट संरचनाएँ होती हैं जो उन्हें अपने परिवेश में रहने योग्य बनाती हैं, जिसमें वे प्रायः पाए जाते हैं। तो देखिए, जिन विशिष्ट संरचनाओं और स्वभाव की उपस्थिति में किसी पौधे अथवा जंतु को उनके परिवेश में रहने के योग्य बनाती है, वो क्या कहलाता है? अनुकूलन। तो ये चीज होती है अनुकूलन। तो किसी सजीव का वह परिवेश जिसमें वह रहता है वो क्या कहलाता है? आवास। और अपने भोजन, वायु, शरण स्थल और अन्य आवश्यकताओं के लिए जीव अपने आवास पर निर्भर रहता है। और क्या करता है कि आवास का अर्थ है वास स्थान, मतलब क्या? एक घर। तो विभिन्न प्रकार के पौधे तथा जंतु एक ही आवास में संयुक्त रूप से रह सकते हैं। ये भी चीज आप ध्यान रखेंगे। अब बात करेंगे स्थलीय आवास। तो स्थलीय आवास क्या होता है? तो स्थलीय स्थल मतलब स्थल पर रहने वाले, आवास मतलब घर। तो स्थल पर पाए जाने वाले पौधे एवं जंतु के आवास को क्या कहते हैं? स्थलीय आवास। जैसे मान लीजिए वन हो गया, घास के मैदान हो गया, मरुस्थल हो गया, तटीय एवं पर्वतीय क्षेत्र हो गया, तो ये क्या है? स्थलीय आवास के उदाहरण है। अब बात करते हैं जलीय आवास। तो मतलब जल में रहने वाले पौधे और तथा जंतु। तो देखिए जलाशय हो गया, दलदल हो गया, झील, नदियाँ, समुद्र, तो ये जो है पौधे जंतु यहाँ पे निवास करते हैं, तो इन्हें क्या कहते हैं? जलीय आवास। तो विश्व के विभिन्न भागों पर पाए जाने वाले वनों, घास घास के मैदान, मरुस्थल, तटीय एवं पर्वतीय क्षेत्र में बहुत विषमताएं हैं। तो ये देखिए, किसी आवास में पाए जाने वाले सभी जीव जैसे कि पौधे तथा जंतु क्या कहलाते हैं? जैव घटक। और अजैव घटक क्या होते हैं? जो निर्जीव होते हैं। तो देखिए जो चट्टान हो गई, मिट्टी हो गई, वायु हो गए, जल हो गए, तो ये क्या है? ये हुए अजैव घटक। और सूर्य की प्रकाश और उष्मा भी परिवेश के अजैव घटक में आता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाएगा कि सूर्य का प्रकाश और उष्मा परिवेश के कौन से घटक है, तो ये कौन से घटक हैं? अजैव घटक। तो देखिए, हम जानते हैं कि कुछ जो है होते हैं पौधे बीज से उगते हैं। तो आइए देखें बीज के अंकुरण से नए पौधे की बनने की प्रक्रिया में क्या भूमिका है।
तो बीज अंकुरण वाला प्रोसेस हम थोड़ी देर में देखते हैं, पहले हम इस बॉक्स को रीड कर लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, अपने परिवेश में होने वाले परिवर्तनों के साथ सामंजस्य स्थापित करने के लिए कुछ जीवों में थोड़े समय के लिए परिवर्तन हो सकते हैं। मान लीजिए उदाहरण के लिए हम मान लीजिए मैदानी क्षेत्र में रहते हैं और अचानक ही ऊँचे पर्वतीय क्षेत्रों पर चले जाएँ तो हमें कुछ दिनों तक श्वास लेने के लिए शारीरिक व्यायाम में असुविधा हो सकती है। क्यों? क्योंकि पहाड़ पर हमें तीव्र गति से श्वास लेना पड़ता है और कुछ दिनों बाद हमारा शरीर पर्वतीय क्षेत्र के वातावरण के प्रति अपने आप को ढाल लेता है, मतलब अनुकूलित कर लेता है और हमें श्वास लेने में कोई परेशानी नहीं होती। तो अल्प अवधि में किसी एक जीव के शरीर में होने वाले ये छोटे-छोटे परिवर्तन क्या कहलाते हैं? पर्यानुकूलन। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो पर्यानुकूलन किसे कहते हैं कि जैसे मान लीजिए हम मैदानी क्षेत्र में रह रहे हैं और हमें अचानक पर्वतीय क्षेत्र में जाना पड़ा तो वहाँ पे सांस लेने में कठिनाई होती है क्योंकि वहाँ तीव्र सांस लेना पड़ता है। तो धीरे धीरे जो शरीर है अपने आप को ढाल लेता है। तो ये क्या होता है? पर्यानुकूलन। तो ये परिवर्तन जो होता है हजारों वर्षों में हुए अनुकूलन से भिन्न है। अब आइए देखते हैं क्रियाकलाप नंबर दो। तो जैसे देखिए हम अध्याय एक में भी पढ़ चुके हैं कि जो स्प्राउटेड चने के बारे में हम बात कर चुके हैं। तो देखिए वे क्या है, अंकुरित हो जाते हैं चने जब जो है मूंग के बीज से अंकुरित निकाला जाता है। तो मूंग के कुछ सूखे बीजों को एकत्रित कीजिए और कुछ बीजों के एक ढेर में, ढेर को अलग रख दीजिए और शेष को एक दिन के लिए पानी में भिगो दीजिए और भीगे हुए बीज के चार हिस्सों में बांटिए। तो उसमें से जो एक हिस्सा होगा उसको क्या करिए, तीन चार दिन के लिए पूरी तरह पानी में डुबोकर रख दीजिए, ठीक है। और सूखे हुए बीजों को तथा पानी में पूरी तरह डूबे हुए बीजों को बिल्कुल न हिलाएं, ठीक। अब क्या करें कि भीगे बीजों में से एक भाग को धूप वाले कमरे में रखें और दूसरे भाग को अंधेरे क्षेत्र में रख दें, ठीक है। तो जैसे ही आप क्या करेंगे, जैसे ही अलमारी जिसमें धूप नहीं आती है तो अंतिम भाग को बहुत ही ठंडे वातावरण में रखें, जैसे कि रेफ्रिजरेटर, और उनके चारों ओर बर्फ लगा दें, है ना। और इन तीन भागों को प्रतिदिन जल में नम रखें और अधिक जल को निकाल दें। बहुत मतलब कुछ दिन बाद आप क्या देखते हैं, तो ये बताइए कि आप कुछ दिन बाद देखते हैं कि हम देखते हैं कि सजीव जो है बहुत ठंडे और बहुत उष्ण परिवेश में भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हम ध्यान रखेंगे। तो ये देखिए, क्या ऐसा नहीं है ये जीव इस विषम परिवेश में जीवित रहने के लिए क्या विशिष्ट व्यवस्था को अपनाते हैं? यहाँ अनुकूलन काम आता है। तो देखिए अनुकूलन जो है अल्पकाल में नहीं होता, हजारों वर्षों की अवधि में तो किसी क्षेत्र के अजैव घटकों में परिवर्तन आते हैं। तो ये जंतु जो इन परिवर्तनों के प्रति अपने आप को नहीं ढाल पाते हैं तो वे क्या होते हैं, मर जाते हैं और केवल वे ही जीवित रहते हैं जो अपने आप को परिवेश में बदलते अनुसार अनुकूलित कर लेते हैं। तो यही चीज़ हुई कि जो डार्विन ने दिया था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, तो जो अपने आप को वहाँ के रहने के लिए अनुकूलित कर लिया तो वो तो जीवित रहेगा और जो नहीं कर पाया वो मर जाएगा। अब चलिए विभिन्न प्रकार के स्थलीय आवास की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस उसमें सीक्वेंस में आता है मरुस्थल। तो मरुस्थल जो है वो अजैव घटकों एवं ऊन जो ऊँट है, उनके अनुकूलन के विषय में हम पहले ही पढ़ चुके हैं। अब मरुस्थल में पाए जाने वाले अन्य जंतुओं तथा पौधों में क्या होता है? तो उनमें भी इसी प्रकार का अनुकूलन पाया जाता है। तो देखिए, मरुस्थल में रहने वाले सांप और चूहे के जो है ऊँट की भांति लंबे पैर नहीं होते। तो दिन में तेज गर्मी से बचने के लिए वे क्या करते हैं? ये भूमि के अंदर गहरे बिलों में चले जाते हैं और रात्रि के समय जब तापमान में कमी होती है तो ये जंतु जो हैं वो बाहर निकल आते हैं। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अब ये देखिए मरुस्थल में उगने वाले पौधे। तो ये देखिए ये कंटीले होते हैं। कंटीले क्यों होते हैं? क्योंकि ये अपना जो है वाटर जो है वो स्टोर करके रखते हैं और इनकी पत्तियाँ जो हैं वो कंटीले फॉर्म में हो जाती हैं, ताकि जो है पानी का कम से कम जो है एब्जॉर्प्शन हो सके और वेपोराइजेशन की प्रोसेस बहुत लो हो सके, है ना? तो मरुस्थल में उगने वाले कुछ पौधे को जो है चित्र में दर्शाया गया तो ये क्या है? नागफनी है, ठीक है? कैक्टस कहा जाता है इसे। तो देखिए क्रियाकलाप के माध्यम से हम देखें कि देखिए गमले में लगा एक कैक्टस तथा पत्तियों वाला एक पौधा कक्षा में लाइए और दोनों पौधों के कुछ भाग को पॉलीथीन थैली से ढककर उसी प्रकार बांधिए जिस प्रकार हमने उस अध्याय सात में बांधा था, है ना? अब क्या करेंगे कि गमले में लगे पौधों को धूप में रखिए, हाँ, और कुछ घंटों बाद आप प्रेक्षण कीजिए। तो आप क्या देखते हैं? क्या आप दोनों पॉलीथीन थैलियों में एकत्रित जल की मात्रा में कोई अंतर देखते हैं? तो बिल्कुल देखेंगे कि जो मरुस्थलीय पौधे हैं तो वो वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल की बहुत कम मात्रा निष्कासित कर रहे हैं, इसीलिए तो वे कंटीले होते हैं। और मरुस्थलीय पौधों में पत्तियाँ या तो अनुपस्थित होती हैं या बहुत छोटी होती है और कुछ पत, कुछ पौधों में जो पत्तियाँ कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं। तो इससे जो है पत्तियों में होने वाला वाष्पोत्सर्जन में होने वाले जल का ह्रास जो है उसकी कमी आ जाती है। और नागफनी की पत्ती जैसे जिसकी संरचना को आप देख रहे हैं फिगर में, तो क्या होता है, वह वास्तव में इसका तना है। तो इन पौधों में प्रकाश संश्लेषण सामान्यतः तने में होता है और तना एक मोटी मोमी परत से ढका होता है और जिससे पौधों को जल संरक्षण में सहायता मिलती है। तो अब ये देखिए कितना मतलब अजूबे की तरह है कि रेगिस्तान में पौधे जो होते हैं वे कंटीले होते हैं ताकि वाटर का ह्रास ना हो ज़्यादा, है ना। तो अधिकतर मरुस्थलीय पौधों की जड़ें जो हैं जल अवशोषण के लिए मिट्टी में बहुत गहराई तक चली जाती हैं। ये चीज़ आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं पर्वतीय क्षेत्र। तो हमने मरुस्थलीय क्षेत्र की बात कर ली, अब हम बात करेंगे पर्वतीय क्षेत्र की। तो ये जो है ये आवास क्षेत्र बहुत सामान्यतः ठंडे होते हैं, बहुत ठंडे होते हैं और इनमें तेज हवा चलती है। तो कुछ क्षेत्रों में शीतकाल में हिमपात भी होता है। हिमपात मतलब जो होता है बर्फ़ की फॉलिंग होती है, ठीक है। तो पर्वतीय क्षेत्रों में पौधों की अनेक प्रजातियां जो हैं वो पाई जाती हैं। तो ये देखिए चित्र के माध्यम से दर्शाए गए हैं, ये आपको सही से दिख नहीं रहा होगा, लेकिन इनके जो पत्तियाँ होती हैं वो ऐसी होती हैं, नुकीली, ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। यदि आप पर्वतीय क्षेत्र में रहते हैं या फिर वहाँ घूमने जाते हैं तो आप ऐसे अनेक वृक्ष देखे होंगे, लेकिन आपने ऐसे वृक्षों के अनेक क्षेत्रों में देखा होगा। तो ये वृक्ष अपने आवास में विद्यमान परिस्थितियों में रहने के लिए किस प्रकार अनुकूलन हो, अनुकूलन होता है इनका? तो ये सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? ये होते हैं शंक्वाकार, जैसा कि मैंने बताया नुकीले होते हैं, शंक्वाकार होते हैं, और इनकी शाखाएँ जो होती हैं वो तिरछी होती है, और इनमें से कुछ वृक्षों की पत्तियाँ सुई के आकार की होती हैं। तो इससे क्या होता है, वर्षा का जल तथा हिम जो है सरलता से नीचे खिसक जाता है, और पर्वतों पर इन वृक्षों से अधिक भिन्न आकृति और आकार वाले वृक्ष भी मिलते हैं। तो पर्वत पर जीवित रहने के लिए उनमें कुछ अन्य अन्य प्रकार के अनुकूलन हो सकते हैं। तो ये देखिए, पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाने वाले जंतु भी वहाँ की परिस्थितियों के प्रति अनुकूलित होते हैं। कैसे? कि उनकी जो होती है वो मोटी त्वचा होती है, तो ठंड से बचाव जो है वो करती है। और शरीर को गर्म रखने के लिए याक के शरीर पे लंबे बाल होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याक के शरीर के लंबे बाल से ढका होता है, तो जिससे होती है उन्हें गर्माहट मिलती है थोड़ी। और पहाड़ी तेंदुए के शरीर पे फर होते हैं, तो और यह बर्फ पे चलते समय उनके पैरों को उसको ठंड से बचाते हैं। और पहाड़ी बकरी के मजबूत खुर उसे ढालदार चट्टानों पर दौड़ने के लिए अनुकूलित करते हैं। तो क्या करते हैं, पहाड़ी बकरी के मजबूत खुर जो है वो ढालदार चट्टानों पर दौड़ने के लिए अनुकूलित बनाते हैं। जैसे जैसे हम पर्वतीय क्षेत्र में ऊपर चढ़ते जाते हैं तो परिवेश का स्वरूप जो है वो बदलता जाता है और हमें विभिन्न ऊंचाइयों पर पाए जाने वाले जीवों के अनुकूलन में विभिन्नता दिखाई देती है। अब आइए बात करते हैं घास स्थल के बारे में। तो अब बात करेंगे घास स्थल। तो शेर वन में अथवा घास स्थल में रहता है तथा एक ऐसा शक्तिशाली जंतु है जो हिरण जैसे जंतुओं का शिकार जो है उन्हें मारकर खा लेता है। तो ये जो है ये मटमैले हल्के भूरे रंग के होते हैं। तो एक शेर और हिरण का चित्र देखिए, इन दोनों जंतुओं के जो है आंखें उनके चेहरे पर किस प्रकार स्थित हैं। तो देखिए शेर के जो अगले पैर का नखर होता है, शेर का जो अगले पैर का नखर होता है वो लंबा होता है, तो जिन्हें क्या कहते हैं, पादंगुलियों। तो जिन्हें वह पादंगुलियों के अंदर खींचकर छिपा लेते हैं। तो क्या शेर की यह संरचनाएं उनके जीवन यापन में सहायता करती हैं? तो बिल्कुल सहायता करती है। उनका मटमैला रंग शिकार के दौरान उन्हें घास के सूखे मैदानों में छिपाए रखता है। और क्या होता है, और शिकारों को पता भी, शिकार जो शिकार होते हैं उनको पता भी नहीं चलता। और क्या होता है कि चेहरे के सामने जो है आंखें उसे वन से दूर तक शिकार खोजने में मदद करती हैं। और दूसरा जंतु है हिरण। तो ये क्या होता है, ये जो है वन या घास स्थल में रहता है। और ये देखिए हिरण आपको भली भांति दिखाई दे रहा होगा। और पौधे जो हैं, आइए देख देख के ही फिगर आउट करें। तो ये क्या कहते हैं कि पौधों के कठोर तनों को चबाते हैं।
और क्या करते हैं कि हिरन को अपने शिकारी, मतलब जैसे शेर जैसे जंतु जो अपना शिकार बनाते हैं उनको, की उपस्थिति की जानकारी आवश्यक होती है ताकि वह उसका शिकार न बन सके, तो वहाँ से भाग जाएँ। तो उनके कान जो होते हैं क्या होते हैं, उनके कान देखिए खड़े और लंबे होते हैं, तो जो है शिकारी की गतिविधियों को जानकारी दे देते हैं, ठीक है। और क्या होते हैं, उनके सिर पर एक पार्श्व में दोनों ओर स्थित आँखें होती हैं। ये देखिए पार्श्व स्थित आँखें मतलब क्या है, हम लोगों की ऐसी आँखें होती है क्या, हम लोग सिर्फ आगे का देख सकते हैं, लेकिन ये क्या, ये चारों ओर जो है देख के खतरा महसूस कर सकती हैं। और हिरण की तेज गति उन्हें शिकारी से दूर भागने में सहायता करती है, ठीक है। अब बात करेंगे जलीय आवास। तो इस सीक्वेंस में सबसे पहले आता है समुद्र। तो समुद्र में रहने के लिए मछली के अनुकूलन के विषय में हम चर्चा कर चुके हैं। और दूसरे शब्दों में समुद्री जंतुओं की जो है शरीर जो होते हैं वो क्या होते हैं, धारा रेखीय होते हैं। मतलब क्या है, उनमें फिन्स पाए जाते हैं, आप भली भांति जानते होंगे, जो उन्हें तैरने में सहायक होते हैं। अब बात करते हैं स्क्विड और ऑक्टोपस। तो स्क्विड और ऑक्टोपस जैसे समुद्री जंतुओं का शरीर जो है आमतौर पर धारा रेखित नहीं होता। क्यों? तो वे समुद्र की गहराई में तलछटी में रहते हैं और अपनी ओर आने वाले शिकार को पकड़ते हैं, और जब वे जल में चलते हैं तो अपने शरीर को धारा रेखीय बना लेते हैं। समझ गए? तो उनमें जो है धारा रेखीय शरीर नहीं पाया जाता, लेकिन जब वे पानी में चलते हैं तो वे अपने शरीर को धारा रेखीय बना लेते हैं। तो जल में श्वास लेने के लिए उनमें गिल पाए जाते हैं। अब बात करेंगे डॉल्फिन और व्हेल की। तो डॉल्फिन और व्हेल में गिल नहीं होते, ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि डॉल्फिन और व्हेल में गिल हो, गिल होते हैं क्या? नहीं होते। तो ये क्या करते हैं, ये सिर तथा स्थित नासा द्वार द्वारा वात छिद्रों द्वारा श्वास लेते हैं। तो ये वात छिद्रों द्वारा रेस्पिरेशन करते हैं और ये जल में लंबे समय तक बिना सांस लिए रह सकते हैं और वे समय समय पर समुद्री सतह पर मतलब जल से बाहर आकर अपने श्वसन छिद्रों को जल से बाहर निकालते देखेंगे। तो आपने जो है वो डॉल्फिन्स को बार बार बाहर आते हुए देखा होगा। तो क्या करती है वो, अपने वात छिद्रों से श्वास लेने आती हैं और श्वास द्वारा स्वच्छ वायु अंदर भरती हैं। तो आपने कभी दूरदर्शन पर या समुद्री जीवन पर चलचित्र डॉल्फिन को इस प्रकार रोचक क्रिया करते हुए देखा होगा। मैंने तो देखा है और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने भी देखा होगा। अब बात करते हैं तालाब और झील का अनुकूलन। तो क्या आपने तालाब, झील, नदियों, नालों, पौधों को उगे हुए देखा है? तो ये देखिए, यह, यह संभव है कि समीपवर्ती किसी तालाब के भ्रमण में जाइए। तो आइए देखें तालाब का अनुकूलन कैसा होता है। तो ये देखिए जलीय पौधे। तो क्या होते हैं ये पौधे की जड़ें जो हैं जलाशय की तलछटी में रहती हैं। ये देखिए जलाशय की तलछटी में मिट्टी मिट्टी स्थिर रहती है और स्थलीय पौधों में जड़ जो है मिट्टी से जल एवं खनिज का पोषण अवशोषण करते हैं, परंतु जलीय पौधों में जड़ें आकार में बहुत छोटी होती हैं। ये देखिए आकार में बहुत छोटी जड़ें होती हैं, है ना। एवं इनका मुख्य कार्य क्या होता है, पौधों को तलछटी में जमाए रखना। तो पौधों को तलछटी में जमाए रखने का कार्य जो है वो करते हैं। अब ये देखिए कि इनका तना जो होता है वो लंबा, खोखला, हल्का होता है। क्यों होता है ये भी बात कर लेते हैं कि तना जो है जल की सतह पर वृद्धि करता है और जबकि पत्तियाँ जो होती हैं तो पत्तियाँ और फूल क्या करते हैं? जल में प्लवन करते हैं, मतलब जल में तैरते हैं, ठीक है। और कुछ जलीय पौधे क्या करते हैं? कुछ जलीय पौधे जल में पूर्ण रूपेण डूबे होते हैं, तो पूर्ण रूपेण डूबे रहते हैं। और ऐसे पौधे के सभी भाग जल में वृद्धि करते हैं। और इनमें से कुछ पौधों की पत्तियाँ संकरी होती हैं एवं पतली होती हैं, तो रिबन की शेप में होती हैं और यह बहते जल में सरलता से मुड़ जाती हैं। आपने बहुत भली भांति देखा होगा। और ये जलमग्न पौधों में पत्तियाँ बहुत अधिक विभाजित होती हैं, जिससे जो है जल इनके बीच से बहता रहता है और पत्तियाँ जो होती हैं उनको कोई क्षति नहीं होती। तो ये देखिए मेढक जो होते हैं वे आमतौर पे तालाब में ही तो पाए जाते हैं। तो ये जो है ये तालाब में जल में और स्थल में दोनों में रह सकते हैं। तो इनके जो पश्चपाद पीछे के पैर होते हैं वे लंबे और मजबूत होते हैं, जो उन्हें छलांग लगाने के लिए एवं शिकार पकड़ने के लिए सहायता देते हैं। और इनके जो पश्चपाद होते हैं वे जालयुक्त पादंगुलियाँ होती हैं, जो उन्हें तैरने में सहायता करती है। तो इसीलिए इन्हें एम्फीबियस कहा जाता है। तो हमने जो है केवल कुछ ही जंतुओं एवं पौधों के बारे में चर्चा की जो कि विभिन्न आवास में रहते हैं। तो बहुत सारे ऐसे जीव हैं जो जिनका अनुकूलन जो होता है हमने नहीं देखा, लेकिन आ, ऐसा प्रतीत होता है कि उनका भी अनुकूलन इसी प्रकार होता होगा। अब हम बात कर लेते हैं हमारे आसपास के जीव। तो हमने विभिन्न आवास क्षेत्रों की यात्रा की तथा अनेक पौधे तथा जंतुओं की भी चर्चा की। तो हम अपने चारों ओर पाई जाने वाली विभिन्न वस्तुओं को देख सकते हैं, उनके बारे में सोच सकते हैं। अब हम ये देखेंगे कि जैसे देखिए जो रेगिस्तान में जीव या पौधे पाए जा रहे हैं तो क्या होगा, उन जीव के पौधे लम जो जीवों के जो पैर हैं वे लंबे होंगे ताकि वे गर्मी से बच सके, गद्देदार होंगे ताकि बालू में चल सके, वहाँ के पौधे कंटीले होंगे, है ना। और जैसे ही हम पर्वतीय क्षेत्र में गए तो वहाँ के पौधों की पत्तियाँ नुकीली होंगी क्योंकि वहाँ पर स्नो फॉलिंग होती है, तो स्नो फॉलिंग से जो है पत्तियों में कटाव ना हो सके। फिर जलीय की बात करेंगे तो जलीय में क्या होता है कि जड़ें छोटी होती हैं, है ना, पौधों की। और जो जीव होते हैं उनमें जो है वो विशेष प्रकार के फर पाए जाते हैं जो उन्हें थोड़ी गर्माहट प्रदान करते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब आइए देखते हैं कि क्या सभी सजीवों के भोजन की आवश्यकता होती है। तो बिल्कुल सभी सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। तो देखिए जो पौधे हैं वे क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, और जंतु जो है भोजन के लिए पौधे अथवा अन्य जंतुओं पर निर्भर रहते हैं। और भोजन जो है वो सजीव को उनकी वृद्धि के लिए बहुत आवश्यक होती है और उन्हें ऊर्जा प्रदान करती है। तभी तो वो सारा सारा प्रक्रियाकलाप कर सकते हैं, क्योंकि ऊर्जा मिलती है किससे, भोजन से। और सजीवों को उनके अंदर होने वाले अन्य जैव प्रक्रमों के लिए ऊर्जा की अत्यंत आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं कि क्या सभी जीवों में वृद्धि परिलक्षित होती है। तो जो है देखिए, आप क्या चार वर्ष पुराना कुर्ता आपको अभी भी ठीक से आता है? तो बिल्कुल नहीं आता है। तो इसलिए जो है सभी जीवों में वृद्धि परिलक्षित होती है। तो देखिए जंतुओं के बच्चे भी वृद्धि कर वयस्क हो जाते हैं। आपने देखा होगा कुत्ते के पिल्ले जो है वयस्क होके कुत्ते बन जाते हैं, बिल्ली के बच्चे जो होते हैं वो बिलौट, जो बिलौटे होते हैं छोटे छोटे, फिर वो बिल्ली बन जाते हैं।
तो ये देखिए आपको भली भांति दिख रहा होगा कि देखिए बच्चा पैदा हुआ तो वो जो है हाथ और पैर के माध्यम चला है, फिर ये बैठना सीख गया, फिर ये लेटना सीख गया, है ना? फिर देखिए ये चलना सीख गया, बड़ा हो गया, ये फिर सबसे बड़ा प्रौढ़ हो गया, ठीक? तो यही होता है कि जैसे देखिए मुर्गी के चीज़, चूजे की बात करेंगे कि एक अंडे से स्फुटित होकर चूजा जो है मुर्गी वृद्धि करके मुर्गी या मुर्गा में परिवर्तित हो जाता है और पौधों में भी वृद्धि होती है। तो ये अपने चारों ओर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पौधों का अवलोकन कीजिए। अब हम ये बात करेंगे कि क्या सभी सजीव श्वसन करते हैं? तो देखिए श्वसन जो है हर जीव के लिए आवश्यक है, बिना श्वास लिए वो जीवित नहीं रह सकता। तो देखिए जब हम श्वास छोड़ते हैं तो शरीर के अंदर जो है वायु बाहर निकल जाती है और श्वास लेना श्वसन क्रिया का एक हिस्सा है और श्वसन में अंदर ली गई वायु ऑक्सीजन की कुछ मात्रा में उपयोग होती है और इस क्रिया में बनी कार्बन डाइऑक्साइड को हम श्वास के द्वारा बाहर निष्कासित कर देते हैं। तो जैसे देखिए गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली जैसे कुछ जंतुओं में श्वसन की क्रिया मनुष्य की तरह होती है और मछलियों में आपने देखा वो किस माध्यम से करती हैं? गिल्स के माध्यम से करती हैं। तो श्वसन जो है सभी जीवों के लिए आवश्यक है और ग्रहण किए गए भोजन को से श्वसन द्वारा ही अपने जो है हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। और कुछ जंतुओं में गैस के आदान प्रदान का तरीका भिन्न हो सकता है, जो श्वसन का एक हिस्सा होता है। मान लीजिए उदाहरण के लिए केचुआ जो है वो त्वचीय श्वसन करता है। तो हमने पढ़ा है कि मछली के गिल होते हैं, जिनकी सहायता से वह जल में विलेय वायु से ऑक्सीजन अवशोषित करती हैं। तो अब ये भी जानते हैं कि देखिए प्रकाश की उपस्थिति में पौधे क्या करते हैं? पौधे जो है वायु की कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं भोजन बनाने के लिए। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड भी उपयोगी हुआ तथा ऑक्सीजन छोड़ते हैं और पौधे केवल दिन के समय ही भोजन बनाते हैं, जबकि श्वसन की क्रिया दिन और रात दोनों समय चलती है। तो ये क्वेश्चन भी आ चुका है CTET के एग्जाम में, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि पौधे जो होते हैं उनकी श्वसन क्रिया दिन रात दोनों निरंतर चलती है दोनों समय, और भोजन बनाने की प्रक्रिया में निष्कासित ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो पौधे द्वारा श्वसन में उपयोग की गई ऑक्सीजन की अपेक्षा बहुत अधिक होती है। अब आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे कि क्या सभी सजीव उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं? तो देखिए मान लीजिए बिल्कुल करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप नंगे पैर टहल रहे हो और आपका पैर किस, जो अचानक किसी कांटे व नुकीली वस्तुएँ पर पड़ जाए तो आप किस प्रकार अनुक्रिया करेंगे? आप जो है अगर कांटे में पड़ जाए तो तुरंत पैर हटाएँगे और कांटे को निकालेंगे और चुभता हुआ महसूस करेंगे। और मान लीजिए आपको, आप जो है अंधेरे स्थान से अचानक धूप में आ जाते हैं तो क्या होता है, हमें कुछ दिखाई नहीं देता और आ, आ, आपकी आंखें जो हैं वो स्वतः ही कुछ क्षण के लिए बंद हो जाती हैं और तेज प्रकाश की अभ्यस्त नहीं हो पाती हैं। तो ये चीज़ क्या है, उद्दीपन हो रहा है तभी तो अनुक्रिया मिल रही है। तो वातावरण में होने वाले इन परिवर्तनों को क्या कहेंगे, उद्दीपन। तो अब ये देखते हैं कि क्या पौधे भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया दर्शाते हैं। तो आपने छुई मुई, छुई मुई का पौधा देखा होगा जो गुलमेहंदी होता है, तो उसके वो कहते हैं ना कि जो होता है उसको छूने पे ही जो है वो शर्मा जाती हैं। तो ये छुई मुई का पौधा जो है वो पत्तियों को छूने पर अचानक सिकुड़ या मुरझा जाती है। तो ये पौधे जो है उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं।
अब आइए एक क्रियाकलाप देखें। तो एक कमरे में खिड़की जिस आ, मतलब जिससे दिन के समय धूप आती हो के पास एक पौधे को रखिए, पौधे का गमला, ठीक है। फिर क्या करेंगे, फिर कुछ दिनों तक पौधे को नियमित जल देते रहेंगे। तो क्या यह पौधा खुले स्थान पर रखे पौधे की तरह सीधा ऊपर की ओर वृद्धि करता है? तो यदि यह सीधा वृद्धि नहीं करता तो ज्ञात कीजिए कि ये किस ओर मुड़ता है। तो ये किधर मुड़ेगा, जिधर सन होगा, सन दिखाई देगा। तो ये देखिए सन की ओर मुड़े हुए पौधे आपको दिखाई दे रहे हैं। अब बात करेंगे सजीवों में उत्सर्जन। तो सभी सजीव जब भोजन करते हैं तो ज़ाहिर सी बात है उत्सर्जन भी करेंगे। तो जीव जो है इस ग्रहण किए हुए भोजन की संपूर्ण मात्रा का उपयोग नहीं करते और आहार का केवल कुछ ही भाग जीव के शरीर द्वारा उपयोग में आता है और भोजन के बचे हुए शेष भाग का क्या होता है, तो ये जो है अपशिष्ट के रूप में शरीर के बाहर निकल जाता है। तो विभिन्न जैव प्रक्रम होते हैं, उसके माध्यम से जो है उत्सर्जन होता है। तो अब बात करेंगे कि देखिए मनुष्य मानव जीवन तो करता है, जीव करते हैं, तो क्या पौधे भी उत्सर्जन करते हैं? तो बिल्कुल करते हैं, लेकिन उनमें जो है प्रक्रम कुछ अलग होते हैं, अलग ढंग से होता है। कैसे कि पौधे जो है कुछ हानिकारक अथवा विषैले पदार्थ का उत्पन्न करते हैं और कुछ पौधे जो है वो अपशिष्ट अपशिष्ट पदार्थ जो है वो पौधों के कुछ विशेष भाग संग्रहित किए जाते हैं, जिससे क्या होता है पौधों को कोई हानि नहीं पहुंचती। और कुछ पौधे अपशिष्ट पदार्थों का निष्कासन स्राव के रूप में करते हैं, जैसे गाद वगैरह देखा होगा आपने, तो वो क्या करते हैं, पौधे निष्कासन ही तो करते हैं, उत्सर्जन करते हैं। अब ये बात करते हैं कि क्या सभी सजीव प्रजनन करते हैं? तो बिल्कुल करते हैं, और भले चाहे मतलब एक्सटर्नल हो चाहे इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो, लेकिन होता सभी में है। तो क्या आपने कभी कबूतर अथवा किसी पक्षी के जो है घोंसले देखे हैं? तो वे जो है नीड़ में अंडे देते हैं। ये देखिए, ये जो है नेक्स्ट में जो है अंडे देते हैं। तो कुछ अंडे प्रस्फुटित होते हैं, मतलब जब फूट जाते हैं तो उनसे छोटे छोटे बच्चे बाहर निकल जाते हैं। मानव प्रजाति प्रजनन करती ही है, ठीक है। और जंतु जो है प्रजनन द्वारा अपने समान संतति उत्पन्न करते हैं और भिन्न जंतुओं में प्रजनन प्रजनन के समान संतान उत्पन्न करते हैं और भिन्न जंतुओं में प्रजनन का ढंग अलग अलग होता है। और कुछ जंतु जो होते हैं वे अंडे देते हैं जिससे शिशु निकलते हैं। तो ये देखिए, कुत्ता हो गया, गाय हो गई, बिल्ली हो गई, तो ये क्या करते हैं, ये शिशुओं को जन्म देते हैं। अब देखते हैं कि पौधे भी प्रजनन करते हैं, तो जंतुओं की तरह पौधे में भी प्रजनन विभिन्न तरीके के होते हैं। तो ये देखिए, ये एक पौधा जो है बीज अंकुरित होकर नया पौधा बनता है, तो ये क्या है, ये प्रजनन ही तो है। प्रजनन का मतलब क्या होता है कि अपने समान जीव को जो है उत्पन्न करना, ठीक है। अब मान लीजिए हम गुलाब का पौधा लेते हैं, गुलाब का जो गुलाब अथवा मेहंदी के धड़ कलम लीजिए और इसे मिट्टी में लगाइए और नियमित रूप से जल देते रहिए, तो क्या होगा, कलम से जो पौधा है बनना सरल कार्य नहीं है। यदि आपकी कलम वृद्धि नहीं हुई तो निराश ना हो, यह संभव हो सकता है कि एक माली से बात करके कलम के पौधे बनने का अंतराल की देखभाल की जाए। तो सजीव जो है प्रजनन की प्रक्रिया द्वारा अपने समान अनेक संतान उत्पन्न करते हैं। अब नेक्स्ट बात आती है कि क्या सभी सजीव गति करते हैं?
तो जैसे देखिए, हमने अध्याय आठ में भी देख चुके हैं हम कि जंतुओं में गति विभिन्न तरीकों की चर्चा की थी, जो कि है वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते थे। और क्या होता था कि उनके शरीर पे अन्य प्रकार की गति भी दिखाई देती थी। अब बात करेंगे पौधों की। तो पौधे जो है भूमि में सामान्यतः जकड़े होते हैं और वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकते, परंतु विभिन्न पदार्थ जैसे जल, खनिज, संश्लेषित जो खाद्य पदार्थ है तो वो पौधों के एक भाग से दूसरे भाग तक संवहित होते हैं। तो अब ये कह रहे हैं कि क्या आपने पौधों में अन्य प्रकार की गति देखी है? तो जैसे हाँ देखी है, बिल्कुल देखी है कि देखिए उसमें पुष्प खिलते हैं, पुष्प बंद होते हैं, ठीक है, आपने रोजेस में देखा होगा, विभिन्न प्रकार के जो है पौधे में देखा होगा। तो हम कुछ निर्जीव वस्तुओं को भी गति करते देखते हैं, जैसे मान लीजिए बस, कार, कागज का छोटा टुकड़ा हो, तो ये जो है गति करने का उदाहरण है। तो प्रकृति में विविध प्रकार के जीव हैं, लेकिन उन सभी जीवों के कुछ लक्षण समान होते हैं जिसकी हम पहले चर्चा कर चुके हैं, है ना। अब आगे बढ़ते हैं। तो हमने यह भी देखा है कि सभी सजीव वस्तुओं में कुछ विशिष्ट लक्षण समान रूप से दिखाई देते हैं। तो उन सभी को भोजन की आवश्यकता होती है, जिसमें श्वसन, उत्सर्जन, उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया, प्रजनन, गति, वृद्धि और मृत्यु होती है। तो कुछ जो है निर्जीव वस्तुओं को जानते हैं जिनके लक्षण जो होते हैं कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कार, साइकिल, ये सब क्या करते हैं, ये सब गति करते हैं। आकाश में चंद्रमा गति करती है और हमारे देखते देखते एक बादल के आकार में वृद्धि हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। अब ये जो है आइए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे कि फिर जीवन क्या है। तो गेहूं की बोरी में अपना हाथ डालिए, क्या आपको कुछ गर्मी का अनुभव होता है? तो गेहूं की बोरी में कुछ गर्मी उत्पन्न होती है और यह क्या करती है, यह गर्मी बीजों के श्वसन के कारण उत्पन्न हुई है। तो हमने यह देखा कि बीज जो है वह श्वसन की क्रिया में समय भर चलती रहती है, जैसे कि जैव प्रक्रम उतने ही सक्रिय नहीं होते। तो ये चीज़ है कि संभवतः हमारा प्रश्न है कि आखिर जीवन है क्या? तो इसका उत्तर जो है देना इतना सरल नहीं हो सकता, परंतु हमारे चारों ओर पाए जाने वाले जीव की विविधता देखकर अचानक से मुंह निकल मुंह से निकल आता है कि जीवन जो है जो भी है, लेकिन है बहुत सुंदर। अब आइए देखते हैं सारांश। तो सारांश में क्या है कि किसी स्थान का परिवेश जो होता है वो जिसमें पौधे, जंतु और अन्य जीव रहते हैं वो क्या कहलाता है, आवास कहलाता है। नेक्स्ट बात करेंगे कि विभिन्न प्रकार के पौधे, जंतु एक ही आवास में रह सकते हैं। पौधे और जीव के विशेष लक्षण स्वभाव में तथा उन्हें एक आवास विशेष में रहने के लिए अनुकूलन बनाते हैं, तो अनुकूल बनाते हैं जिन्हें क्या कहते हैं, अनुकूलन। तो विभिन्न आवास में सजीव की विविध प्रजातियां पाई जाती हैं और पौधे, जंतु एवं सूक्ष्म जीव संयुक्त रूप से जैव घटक बनाते हैं। आगे बात करते हैं कि चट्टान, मिट्टी, वायु, जल, प्रकाश तथा ताप जो है हमारे परिवेश के कुछ अजैव घटक हैं।
तो जो सजीव है, वस्तुओं के कुछ सामान्य लक्षण हैं। उन्हें भोजन की आवश्यकता होती है, वे श्वसन करते हैं, उत्सर्जन करते हैं, पर्यावरण के प्रति अनुक्रिया करते हैं, प्रजनन करते हैं, वृद्धि करते हैं एवं गति करते हैं। अब आइए कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन हम ये देखते हैं कि आवास किसे कहते हैं। तो आवास किसे कहते हैं? किसी सजीव का वह परिवेश जिसमें वह रहता है, उसे क्या कहते हैं? आवास कहते हैं। और देखिए कैक्टस जो है वो मरुस्थल में जीवन यापन के लिए किस प्रकार अनुकूलित है? तो हम ये बिल्कुल भली भांति देख चुके हैं कि कैक्टस देखिए कैसा होता है। कैक्टस जो होता है उसके ऐसे ऐसे और जो कांटों के फॉर्म में होते हैं, तो ये जो कांटों के फॉर्म में होते हैं ये क्या होते हैं? ये पत्तियां होती हैं ताकि कम से कम वाष्पोत्सर्जन हो सके। और ये जो तना है वो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करता है। तो इस प्रकार जो है बनाया जाता है, क्योंकि रेगिस्तान में जो होता है पानी की बहुत कमी होती है, तो इस प्रकार जो है इनकी रचना होती है। नेक्स्ट बात करेंगे रिक्त स्थान। तो पौधे एवं जंतु में पाए जाने वाले विशिष्ट लक्षण जो उन्हें आवास विशेष में रहने योग्य बनाते हैं, क्या कहलाते हैं? अनुकूलन। और स्थल पर पाए जाने वाले पौधे एवं जंतुओं के आवास को क्या कहते हैं? स्थलीय आवास। जल में रहने वाले पौधे एवं जंतुओं के आवास को क्या कहते हैं? जलीय आवास। मृदा जलवायु किसी आवास के कौन से घटक हैं? अजैव घटक हैं, अजैव घटक, ठीक है। और हमारे आवेश, हमारे जो परिवेश में होने वाले परिवर्तन जिनके प्रति हम अनुक्रिया करते हैं तो वे क्या कहलाते हैं? उद्दीपन। अब आइए कुछ सारांश की बात कर लेते हैं। तो देखिए मछली जो है किस अंग से सांस लेती है? तो मछली जो है अपने गिल से सांस लेती है। अब ये देखते हैं कि कुछ जो है वो मान लीजिए नागफनी जो है तो यह प्रकाश संश्लेषण में पौधे के किस भाग से श्वसन होता है? तो किस भाग से होता है? तने से श्वसन होता है। दो मरुस्थलीय पौधों के नाम बताइए, तो क्या क्या है? नागफनी और बबूल। अब ये बात करेंगे कि उद्दीपन क्या होता है। उद्दीपन क्या होता है? तो उद्दीपन क्या होता है? वातावरण में होने वाले इन परिवर्तनों को उद्दीपन कहते हैं। उत्सर्जन किसे कहते हैं? कि हमारे शरीर में कुछ अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न होते हैं और सजीव द्वारा इन अपशिष्ट पदार्थों के निष्कासन को क्या कहते हैं? उत्सर्जन। अब बात करेंगे डॉल्फिन एवं व्हेल। तो ये जो है कुछ जंतुओं के गिल नहीं होते, तो वे किस प्रकार सांस लेते हैं? तो वे किससे सांस लेते हैं? वात छिद्रों से या रंध्रों से, ठीक है, वात रंध्रों से सांस लेते हैं। तो यही समाप्त होता है ये वीडियो। और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और please guys press the like button और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। और सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है, उसे प्रेस करना बिल्कुल भी ना बोलें भूलें। Thank you very much.